नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Bharat Yojna पे। आज हम बात करने वाले हैं home guard bharti 2023 के बारे में। तो आप यहाँ कब से कब तक अप्लाई कर पाइएगा, टोटल vacancy यहाँ कितना रखा गया है, qualification क्या क्या मांगा गया है, वो सब हम एक एक करके आपको यहाँ पे बताएंगे। तो ये है इसका official notification, government of puducherry police department. तो यहाँ पे आपको डेट बताया गया है, ये फॉर्म जो है आपका 30 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है और last date जो है 29 नवंबर तक रहेगा। तो अगर आप एप्लीकेबल रहेंगे यहाँ पे अप्लाई करने के लिए तो जल्द से जल्द यहाँ जाके ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पे आपको रीजन वाइज आपको वैकेंसीज बताया गया। home guard मेल के लिए यहाँ पे है, home guard फीमेल के लिए भी मैं आपको वीडियो में आगे चल के बताऊँगा। तो यहाँ puducherry रीजन के लिए 290 वैकेंसीज है, कराईकाल के लिए 68, माहे के लिए 37, यानम के लिए 25। टोटल जो है यहाँ मेल के लिए 420 वैकेंसीज रखा गया। यहाँ पे फॉर home guard फीमेल के लिए puducherry में यहाँ 58 है, कराईकाल में 12, माहे में 9, यानम में 1। टोटल यहाँ पे 80 वैकेंसीज रखा गया फीमेल के लिए। तो फीमेल और मेल के लिए अगर मिला दिया जाए तो टोटल 500 वैकेंसीज है यहाँ पे। qualification जो है आपको 10th standard पास हुआ होना चाहिए और आप डोमिसाइल होने चाहिए puducherry यूनियन टेरिटरी के। age लिमिट जो है कम से कम यहाँ पे 18 ईयर्स रखा गया है और ज़्यादा से ज़्यादा 50 ईयर्स रखा गया है। मेथड ऑफ recruitment, तो आपका यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट लिया जाएगा जिसमें आपका हाइट जो है 165 सेंटीमीटर मिनिमम रखा गया है। चेस्ट जो है 81 टू 86 होना चाहिए, विथ मिनिमम एक्सपेंस करने पे 5 सेंटीमीटर होना चाहिए। यहाँ पे वेट भी आपका चेक होगा। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में आपका 800 मीटर का दौड़ होगा जिसमें आपको 2 मिनट 50 सेकंड टाइम मिलेगा। लॉन्ग जंप होगा जिसमें 3.8 मीटर्स का होगा, हाई जंप 1.20 मीटर का और 100 मीटर का रन होगा, 20 सेकंड टाइम मिलेगा। यहाँ पे आपका रिटन टेस्ट लिया जाएगा, 100 मार्क्स का रहेगा, 2 घंटा आपको टाइम दिया जाएगा। इसमें यहाँ सब्जेक्ट देख सकते हैं, मैथमेटिक्स एंड जनरल साइंस से पूछा जाएगा 25 मार्क्स का, हिस्ट्री ज्योग्राफी और सिविक्स से 25 मार्क्स, जनरल नॉलेज और करंट इवेंट से 50 मार्क्स का पूछा जाएगा। टोटल यहाँ 100 मार्क्स का पूछा जाएगा। तो अगर आप एप्लीकेबल होंगे तो जल्द से जल्द यहाँ जाके ज़रूर अप्लाई कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है और इससे इन्फॉर्मेशन मिलता है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।